दोस्तों सब्सक्राइब करें RRJ INFO चैनल को और बेल आइकन पे दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, सलाम, welcome. मैं आपका दोस्त, मैं आपका भाई RRJ आप सभी का स्वागत करता हूं RRJ INFO चैनल में। और दोस्तों आप सभी लोग कैसे हैं? सब बढ़िया हैं, एकदम फर्स्ट क्लास। दोस्तों Communication क्या है? ये Communication किस बला का नाम है? Communication, Communication सर हमारा Communication अच्छा नहीं है, सर ये Communication कैसे बढ़ाएं, PHARMA फील्ड हमको ज्वाइन करनी है, सर वहाँ पे हमसे सवाल पूछे जाते हैं उसको, उसको हम कैसे क्रैक करें, क्या करें, सर हमारा Communication अच्छा नहीं है, सर Communication एक्चुअली होता क्या है, सर हमको ज़रा बताइए, ज़रा एक्सप्लेन कीजिए कि हम अपने Communication को कैसे बढ़ाएं और ये किस बला का नाम है Communication. तो दोस्तों आपसे जो सवाल पूछे जाते हैं इंटरव्यू में उसको क्या बोलते हैं? Communication. मतलब अगर आप प्रॉपर वे में देते हैं उसको आंसर तो वो हो गया Communication. आपसे सामने वाला बंदा जो पूछ, पूछ रहा है आप उसको प्रॉपर वे में कम्युनिकेट कर रहे हैं, मतलब ये क्या हो गया, प्रॉपर वे में उसको आप बता रहे हैं, तो ये भी एक पार्ट है Communication का। इन केबिन आप प्रोडक्ट जो डिटेल कर रहे हैं उसमें जो साइंटिफिक नॉलेज है आप उसको वो प्रॉपर वे में पास कर रहे हैं, वो भी आता है अंडर Communication में। लेकिन इस Communication को बढ़ाए कैसे, मतलब बराबर अगर आप PHARMA कंपनी ज्वाइन कर लेते तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि आपके एबीएम बोल सकते हैं क्या यार तुम्हारा Communication है, Communication अच्छा नहीं है, Communication इज वेरी पुअर। मतलब वो उस टाइम उस कंडीशन में क्या होता है पता है, वो आपसे पूछ क्या रहे, आप बता क्या रहे हैं, इन केबिन विजिलेट में क्या लिखा है, आप क्या बता रहे हैं, क्या समझा रहे हैं। जो आते हैं ना लीफलेट रिमाइंडर जिसको बोलते हैं, डॉक्टरों को देते हैं, उसमें कुछ साइंटिफिक नॉलेज दिए होते हैं, क्या आप उसको प्रॉपर वे में पढ़ते हैं, क्या आप वहां पे उसको बताते हैं, क्या आप उसको रट्टा मार के जाते हैं, ये सारा जो आता है ना सब कुछ अंडर Communication में ही आता है। आपको ये सब स्टेप बाय स्टेप इंप्रूवमेंट में लाना पड़ेगा, इंप्रूव करना पड़ेगा, वरना ये थोड़ी है कि Communication बस एक दिन का काम है हो गया, नहीं, इसको टाइम लगता है दोस्तों, टाइम देना पड़ेगा। हाँ, after giving interview, after cracking interview, once you will get select, definitely you will get a chance to communicate yourself. अपने स्किल को बढ़ाने के लिए आपको टाइम मिलेगा, ये नहीं कंपनी आपको तुरंत निकाल देगी। तो उस टाइम पे आपको कैसे Communication को बढ़ाना है, क्या बढ़ाना है, उसके बारे में आपको दूंगा आइडिया यहाँ पे। तो आप इस वीडियो को शुरुआत से आखिर तक देखते रहिए। देखिए दोस्तों होता कैसा है कि अगर आप PHARMA कंपनी ज्वाइन कर लेते हैं तो ज्वाइनिंग करने के बाद आपको बहुत सारे लीफलेट आते हैं, रिमाइंडर आते हैं, कैटलॉग आते हैं, प्रोडक्ट नॉलेज आपको दिया जाता है, सब कुछ दिया जाता है। तो अगर आप उनको प्रॉपर वे में रीड करेंगे, जो कुछ लिखा हुआ है साइंटिफिक नॉलेज में उसको प्रॉपर वे में आप पास करेंगे, तो ये आता है Communication के अंडर आता है कि हाँ इस बंदे का Communication अच्छा है, ये सब कुछ प्रॉपर में बता पा रहा है। तो आप कहेंगे कि सर फिर हम इस Communication को बढ़ाए कैसे? सिंपल है ना दोस्तों, आपको ट्रेनिंग में दी जाती है बुक जिसमें सब कुछ मेंशन होता है प्रोडक्ट के बारे में, उसका एक्शन, मोड ऑफ एक्शन सब कुछ दिया होता है उसमें, डोज एंड ऑल थिंग्स, वो पढ़िए, देखिए, समझिए। और बॉक्स बॉक्स भर के आप लोगों को आते हैं रिमाइंडर, जिसको हम लोग क्या करते हैं, कुछ लोग कचरे में फेंक देते हैं, क्या इसका कोई यूज़ नहीं, लेकिन दोस्तों उसका बहुत ही यूज़ होता है। अगर आप उसमें देखेंगे उसमें इतने सारे यूनिक पॉइंट होते हैं जो कि आप डॉक्टर के सामने हाईलाइट कर सकते हैं। वहाँ पे अगर आप इस, इन चीज़ों का हाईलाइट करेंगे तो आपका ही इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा कि हाँ डॉक्टर भी सोचेगा Communication अच्छा है इसका यार, मतलब सब कुछ अच्छी तरीके से बता रहा है, सब कुछ अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर रहा है। मैं ये नहीं कहता कि जो कुछ लिखा है बस उसको रट्टा मारिए, क्रैम करके उसके ऊपर आप पूरा का पूरा बोलते रहिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं आप लोगों को। लेकिन उसमें जो चीज़ें हैं कम से कम आप उसको बता सके, उसको आप कम्युनिकेट कर सके प्रॉपर वे में, कम से कम इतना तो करिए। और दोस्तों आप लोगों के पास होते हैं विजुलेट, तो विजुलेट का कैसा होता है कि उसमें जो भी दिए होते हैं वर्ड, अगर आपको नहीं समझ में आए तो डालिए गूगल के ऊपर, तो आपका उसका आंसर मिल जाएगा कि इसका मीनिंग क्या है। पहले उन चीज़ों को समझिए, फिर आगे बढ़ाइए, फिर आगे उस मैसेज को पास कीजिए। अगर आपको नहीं समझ में आया तो अपने एबीएम से पूछिए, एबीएम नहीं बता पा रहा है तो आरएसएम से पूछिए, आरएसएम नहीं बता पा रहे हैं तो आप अपने जेडएसएम से पूछिए, एनएसएम से पूछिए, आप पूछ सकते हैं, there is no problem. अगर आपके एबीएम नहीं बता पा रहे हैं तो आप आरएसएम से पूछ सकते हैं। और अगर आपको कोई भी नहीं बता पा रहा है, ऐसा तो होगा भी नहीं, ठीक है, कि आपको कोई बता ही ना पाए, आपको एबीएम बता देंगे, आपको आरएसएम तक जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आपको नहीं बता पाते हैं, अगर आपको लगता है कि कैसे पूछे, आपको डर लग रहा होगा, तो आप जाइए गूगल के ऊपर डाल दीजिए उस वर्ड को, वहां पे आपका उसका मीनिंग, मतलब जो भी है सब कुछ उसका मीनिंग आ जाएगा। फिर आप उसी तरीके से अपनी लैंग्वेज में उसको बना के आगे पास कर दीजिए ना, बस उसमें क्या है। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब क्या है कि आप लोगों को ये नहीं कि बस इंग्लिश आना ही जरूरी है, इंग्लिश इंग्लिश इंग्लिश। मैं क्या बोल रहा हूँ कि इंग्लिश अगर आपको थोड़ा लेवल पे डाउन है, कम है, अगर आपको नहीं आती है बिल्कुल भी, लेकिन बाकी चीज़ों को आप पढ़ के खाली उनको बोल दीजिए, वो समझा दीजिए तो भी चल जाता है। और दोस्तों अगर आपको बोला जाता है कि प्रेजेंटेशन दिखाओ, अगर जो प्रेजेंटेशन आप बनाते हैं उसको प्रॉपर वे में वहाँ पे कम्युनिकेट करें, वहाँ पे प्रॉपर वे में उसको प्रेजेंट करें, तो ये भी क्या होता है, ये भी एक अंडर आता है, Communication के अंडर आता है, स्किल आता है कि हाँ आप में अच्छा स्किल है कि आप प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी तरीके से बना पाए हैं, उसको आप प्रॉपर वे प्रेजेंट कर पाए हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं ना, Communication स्किल आपको ये खुद ही इंप्रूवमेंट करना पड़ेगा, खुद ही इंप्रूवमेंट लाना पड़ेगा। ये कोई मेडिसिन नहीं कि खा लिया बस आ गई तुरंत, इसमें टाइम लगता है। It will take one month, two month, three month, four month, six month, किसी किसी बंदों को छह महीने लगेंगे। लेकिन ये नहीं कि आएगा नहीं, होगा नहीं। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इन चीज़ों को लेकर टेंशन बिल्कुल भी ना लें कि सर Communication मेरा पुअर है, मेरा ये पुअर है, मेरा वो पुअर है, मेरा सब कुछ पुअर है, पुअर पुअर पुअर, ऐसा होता नहीं है। आपको सब चीज़ें मिल रही हैं, सारी फैसिलिटीज़ वहां पे आपको मिलेंगे, डॉक्यूमेंट्स, पेपर वेपर सब मिलेंगे, उनको आप पढ़िए ना। अगर आप उनको वहां पर रख के उसकी आरती उतारेंगे, उसको धूप अगरबत्ती लगाएंगे, नारियल फोड़ेंगे, तो उससे कुछ नहीं होने वाला है। वहां पे आपको वो देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, उसके लिए आपको टाइम निकालना पड़ेगा। स्टडी, हम बोलते हैं ना कि सर हमने तो कभी ग्रेजुएशन में पढ़ाई नहीं की, मैंने वहाँ पढ़ाई नहीं की, मैंने इधर पढ़ाई नहीं की, बस हम पास हो गए। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे पढ़ाई करनी पड़ेगी, क्योंकि कैसा होता है कभी भी आपको बॉस कुछ भी पूछ सकते हैं। तो जो रिमाइंडर होते हैं उसको ऐसे ही मत फेंकिए, डॉक्टर के सामने बस ऐसे जाके मत रख दीजिए, जो कुछ लिखा हुआ उसको बताइए। तो ये भी अंडर Communication में ही आता है कि हाँ बंदे का Communication अच्छा है कि सब कुछ चीज़ें बता के, पढ़ा के, समझा के दिखा रहा है डॉक्टर को, मतलब बता रहा है। तो ये भी आता है, ये नहीं कि बस डॉक्टर रिमाइंडर आया हुआ मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ये दो तीन ब्रांड है, आप देख लो, समझ लो, जो लिखा हुआ है आप पढ़ लो, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। तो जो चीज़ें हैं आपको टाइम लगेगा, एक महीना, दो महीने, तीन महीने, तो आप इसका टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए कि मेरा Communication पुअर है।
ऐसा नहीं है। आपकी सोच आपने खुद ही पुअर कर ली है कि मेरा Communication पुअर है, तो ऐसा मत सोचिए, बिंदास रहिए। अब आप में से बहुत से लोग बोलेंगे कि सर फिर Communication को बढ़ाएंगे कैसे, फिर आपने ये तो बताया नहीं। तो दोस्तों मैंने बताया ना कि जो चीज़ें आती हैं आप उनको पढ़िए, देखिए, गूगल पे डालिए, समझिए, फिर आगे पास कीजिए। ये क्या होता है, इससे आपका Communication बढ़ेगा। ये नहीं कि मेडिसिन खा ली कि Communication बढ़ गया, no, not at all. Okay, समय मैं आपको इंग्लिश, इंग्लिश के मेरे वीडियोस आ रहे हैं आप सभी लोगों के लिए, आप देखते रहिए तो आपको नॉलेज मिलेगा और आप उस तरीके से बोलिए और definitely you will grow, definitely I am damn sure about that. लेकिन ये नहीं कि बस खाली देख रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, बोल नहीं रहे, तो फिर वो काम नहीं करेगा, इससे आपका टाइम बर्बाद होगा। चीज़ों को समझिए, पढ़िए और फिर आगे उसको पास कीजिए। बहुत ही ईजी है क्योंकि सारा डाटा आपको, सारा डॉक्यूमेंट जो भी होता है नॉलेज गेन करने के लिए, आगे पास करने के लिए, बताने के लिए डॉक्टर को, आपको सारा डाटा, सारा मटेरियल आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। बस आपको वो प्रॉपर वे में यूज करना है। कैसे यूज करते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड है। अगर नहीं यूज करेंगे तो फिर इससे क्या होगा, आपका ही Communication बेकार होगा, आप कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे प्रॉपर में, तो आपका इंप्रेशन पड़ेगा बैड। तो जो भी मटेरियल, लीफलेट, रिमाइंडर, विजुलेट जो भी आते हैं आपको, सैंपल वैम्पल, ये सब चीज़ें आप देखिए, प्रॉपर वे में समझिए, फिर आगे बोलिए। अगर अभी भी आपको कुछ चल रहा है कंफ्यूजन, कुछ आप मुझसे पूछना चाहते हैं सवाल, तो डाल दीजिए कमेंट्स। मैं यहाँ बैठा हूँ आप सभी लोगों के लिए, मैं आपको रिप्लाई देता हूँ और देता रहूँगा। So thank you so much for watching my video, please keep on watching, bye bye, take care.